हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल kothari classes में। और आज हम एक और नई वीडियो लेकर आपके सामने उपस्थित हैं जिसका नाम है मांग का सिद्धांत। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर मांग का सिद्धांत, जो कि Microeconomics का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये 11th class और 12th class के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर इसलिए बन जाता है क्योंकि Microeconomics का बेस हम मान सकते हैं मांग के सिद्धांत चैप्टर को। Microeconomics का वेटेज भी बहुत ज़्यादा है और पेपर में इस चैप्टर में से भी एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन 100% आने के चांसेस होते हैं। तो इस चैप्टर को बहुत ही ध्यान से पढ़ना होगा और चैप्टर काफ़ी बड़ा है। इवन ये बोलना गलत नहीं होगा कि Microeconomics का सबसे बड़ा चैप्टर जो है वो मांग का सिद्धांत है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा चैप्टर मांग का सिद्धांत। तो देख लेते हैं हमारा पहला क्वेश्चन, जो कि मांग के सिद्धांत चैप्टर का फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि मांग से क्या अभिप्राय है। जैसा कि क्वेश्चन में ही बोल रखा है, जैसा नाम है कि मांग का सिद्धांत, तो मांग होती क्या है, तो देख लेते हैं इसका आंसर। देखिए, मांग का अभिप्राय उस इच्छा से है जिसको पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में साधन हो और साथ ही साधनों को खर्च करने की तत्परता। देखिए, हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि साधन क्या होते हैं। साधन, संसाधन, हमने बताया कि साधन चार प्रकार के होते हैं, श्रम, भूमि, पूंजी और उद्यमी। तो मांग का अभिप्राय उस इच्छा से है, मन में जागी गई कोई इच्छा, उस इच्छा को पूरा करने के लिए, क्योंकि आवश्यकता सीमित होती है, तो वही आवश्यकता को इच्छा नाम दिया गया है कि मांग का अभिप्राय उस इच्छा से है जिसको पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में साधन हो और साथ ही साधनों को खर्च करने की तत्परता हो। मतलब पहले तो साधन पूरी मात्रा में होने चाहिए, उसके बाद तत्परता होनी चाहिए कि जितनी जल्द हो सके हम अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए उन संसाधनों का प्रयोग करें। उदाहरण के लिए, अगर आपको कोई कार खरीदनी है और आपके पास पैसा अच्छी मात्रा में है, तो आपके अंदर देखते ही तत्परता होनी चाहिए कि आपको ये कार खरीदनी है और आप उसे खरीद लें। अगर खरीद रहे हैं तो वो मांग है, वरना हर किसी व्यक्ति के मन में कोई ना कोई इच्छा जागती रहती है, परंतु वो केवल इच्छा ही बन के रह जाएगी अगर वो साधनों को उसके ऊपर खर्च नहीं करेगा तो। तो ये सिंपल सी डेफिनेशन होती है कि मांग का क्या अभिप्राय है। अब देखिए, अगला क्वेश्चन जो है हमारा वो है कि मांग के नियम से क्या अभिप्राय है। देखिए, मांग का नियम बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है और न्यूमेरिकल की शुरुआत भी यहीं से होती है अगर मांग का सिद्धांत के बाद मांग के लोच न्यूमेरिकल को देखें तो। पहले हम बात कर लेते हैं मांग का नियम से क्या अभिप्राय है। देखिए, सेकंड क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। लिखा है कि अन्य बातें समान रहने पर। देखिए, ये जो अन्य बातों की हम यहाँ बात कर रहे हैं, ये हम अगले दो क्वेश्चंस में आराम से पढ़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप ये बात मान के रखिए कि अन्य बातें यदि समान रहें तो किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि होने पर उसकी मांग कम हो जाती है। ऑब्वियस है, अपने जीवन से जोड़ करके देखें तो कोई भी वस्तु अगर महँगी है तो हम उसकी मांग कम कर देंगे, और हम वस्तु को ज़्यादा कब खरीदेंगे? जब उस वस्तु की कीमत में कमी होगी। यानी कि जब कीमत में कमी होगी तो हम मांग बढ़ा देंगे, जब कीमत में वृद्धि होगी तो हम मांग कम कर देंगे। इस प्रकार मांग और कीमत के बीच विपरीत संबंध देखने को मिलता है, इसी को हमने मांग का नियम नाम दिया है।
मांग का नियम क्या है? मांग का नियम है कीमत के बढ़ने पर मांग का कम हो जाना और कीमत के घटने पर ही मांग का बढ़ जाना। ये मांग का नियम कहलाता है। बेसिक सा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन बहुत ही ईजी है। तीसरे क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अब तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि बताइए व्यक्तिगत मांग वक्र और बाजार मांग वक्र से क्या अभिप्राय है। एक नंबर या कभी-कभी मतलब तीन नंबर का क्वेश्चन ये बनता है। मैक्सिमम जो चांसेस होते हैं इसके कि एक नंबर का क्वेश्चन बने कि व्यक्तिगत मांग वक्र और बाजार मांग वक्र क्या होते हैं। जल्दी से देख लेते हैं इसका आंसर। देखिए लिखा हुआ है कि व्यक्तिगत मांग वक्र वह वक्र है जो वस्तु की विभिन्न कीमतों पर एक उपभोक्ता द्वारा खरीदी गई मात्राओं को प्रकट करता है। केवल एक उपभोक्ता एक वस्तु का कितनी मांग कर रहा है, कब मांग कर रहा है, वो व्यक्तिगत मांग वक्र दर्शाता है। ये कुछ इस प्रकार का होता है। किसी भी कीमत पर उपभोक्ता किस वस्तु की कितनी मांग करेगा, इन स्थितियों को वो दर्शा रहा होता है। मान लीजिए कि दो रुपए पर कीमत पर उपभोक्ता आठ इकाइयों की मांग कर रहा है और कीमत बढ़कर जब चार हो गई तो उपभोक्ता मांग घटा देगा छह इकाइयों की, तो ये DEMAND CURVE बनता है इस तरीके से। ये व्यक्तिगत मांग वक्र है। देख लेते हैं दूसरा वक्र जिसे बोला है कि बाजार मांग वक्र से क्या अभिप्राय है। तो यहाँ लिखा होगा वह वक्र जो दो जो वस्तु की विभिन्न कीमतों पर बाजार के सभी उपभोक्ताओं द्वारा मांगी गई मात्राओं को प्रकट करता है। प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा अलग-अलग मांग की जाती है अलग-अलग वस्तुओं की, कोई ज्यादा खरीदता है, कोई कम खरीदता है। अच्छा, ये भी डिपेंड करता है कि उनकी इनकम कितनी है। तो अलग-अलग उपभोक्ताओं के द्वारा जो मांग की जाती है, अगर उनके मांग वक्रों को दर्शाया जाए तो वो अलग-अलग मांग वक्र बनेंगे। तो इसे बोला गया है बाजार मांग वक्र। बाजार में उपस्थित अन्य विक्रेता उपभोक्ताओं के द्वारा की गई मांग को जो वक्र दर्शाते हैं उसे बाजार मांग वक्र कहते हैं। सिंपल सी डेफिनेशन है इसकी। तो ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इससे पहला वाला जो मांग से क्या अभिप्राय है वो इंपॉर्टेंट था, मांग का नियम बताइए ये भी इंपॉर्टेंट था, परंतु ये वाला क्वेश्चन इतना ज्यादा जरूरी नहीं है। लेकिन देखिए बात करते हैं इसी चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर फोर। हम बात कर रहे हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मांग फलन से क्या अभिप्राय है। ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पेपर में आने के चांसेस होते हैं। और ये भी मान के चलिए कि मांग का सिद्धांत चैप्टर बना ही इसी क्वेश्चन के लिए, इस टॉपिक को समझाने के लिए मांग का सिद्धांत चैप्टर बना है। और जहां पे अभी हम बात कर रहे थे कि मांग के नियम यानी कि अन्य बातें समान रहने पर, तो वो अन्य बातें भी इसी के अंतर्गत आएंगी। तो देख लेते हैं एक बार कि मांग फलन होता क्या है। देखिए, किसी वस्तु की मांग और उसके निर्धारक तत्वों के संबंध को मांग फलन कहते हैं। मतलब किसी वस्तु की मांग किन किन चीजों से प्रभावित हो जाती है। देखिए अभी हमने पढ़ा कि वस्तु की कीमत से तो किसी वस्तु की मांग प्रभावित होनी ही होनी है। अगर कोई विक्रेता वस्तु की कीमत में कमी कर दे तो उस वस्तु की मांग बढ़ जाएगी, और अगर कोई विक्रेता उस वस्तु की कीमत में वृद्धि कर दे तो उस वस्तु की मांग कम हो जाएगी, यानी कि मांग कीमत से प्रभावित हो रही है। लेकिन इसके अन्य कारक भी होते हैं। तो मांग फलन देखिए वही निर्धारक तत्व है जिसकी वजह से मांग, वस्तु की मांग निर्धारित हो रही है, उसे मांग फलन बोलते हैं।
तो उनमें से एक पॉइंट हमने पढ़ लिया कि वस्तु की कीमत है। अब देखते हैं कि वो पॉइंट्स होते कौन कौन से। तो मांग फलन वैसे दो प्रकार के होते हैं, पहला हो गया व्यक्तिगत मांग फलन, दूसरा हो गया बाजार मांग फलन। और व्यक्तिगत मांग फलन के अंतर्गत जो चीजें आती हैं वो है वस्तु की कीमत। जैसा कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि किसी वस्तु की मांग जो है वो प्रभावित होती है किस वजह से, किसी वस्तु की मांग प्रभावित होती है कीमत की वजह से। तो वस्तु की कीमत किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करती है। यदि वस्तु की कीमत कम होगी तो मांग बढ़ जाएगी और किसी वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो उस वस्तु की मांग कम हो जाएगी। इस प्रकार वस्तु की कीमत वस्तु की मांग को निर्धारित करने में सहायता होती है। दूसरा पॉइंट देख लेते हैं, संबंधित वस्तु की कीमत। देखिए दोस्तों, संबंधित वस्तु जो है वो दो प्रकार की होती है। अगर हम संबंधित वस्तु को देखने की बात करें तो पहली हो गई प्रतिस्थापन वस्तु और दूसरी वस्तु हो गई पूरक वस्तु। इन्हें ध्यान से समझ लेते हैं, प्रतिस्थापन वस्तु और पूरक वस्तु होता क्या है। देखिए, प्रतिस्थापन वस्तु वे वस्तुएं जो एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग में लाई जाती हैं प्रतिस्थापन वस्तु कहलाती है। तो चाय की जगह पर कॉफी प्रतिस्थापन वस्तु कहलाएगी। तो देखिए, अगर चाय की कीमत में वृद्धि हो जाए, मान लीजिए दस रुपए की चाय थी और दस रुपए की कॉफी थी, लेकिन चाय की कीमत में हो गई वृद्धि, तो अब क्या करेंगे लोग, कॉफी की मांग बढ़ा देंगे। ऐसा क्यों होगा? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि कॉफी जो है चाय की तुलना में अब सस्ती हो गई, जबकि कॉफी वाले ने रेट नहीं घटाए हैं। मांग का नियम कह रहा है कि कोई व्यक्ति रेट घटाए तब उसकी मांग ज्यादा करे, लेकिन कॉफी वाले ने रेट नहीं घटाए हैं तब भी लोग कॉफी पीना ज्यादा चालू कर देंगे। तुलना करें अगर चाय की तो उससे, क्योंकि चाय के रेट कॉफी की तुलना में महँगे हो गए। मान लीजिए कॉफी चाय वाले ने बारह रुपए रेट कर दिए और कॉफी अभी भी दस की है, तो लोग कॉफी की तरफ आकर्षित हो जाएँगे। तो ये पॉइंट होता है प्रतिस्थापन वस्तु, जो एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग में आ सकती हैं। दूसरा जो पॉइंट है वो है पूरक वस्तु। पूरक वस्तु का मतलब होता है जो एक दूसरे की उपयोगिता पर निर्भर करती है। उपयोगिता मतलब कि उन दोनों का एक दूसरे के बिना काम नहीं चलेगा। जैसे पेट्रोल है, पेट्रोल के बिना गाड़ी नहीं चलेगी, तो पेट्रोल से चलने वाली गाड़ियों की मांग उस समय ज्यादा हो जाएगी जिस समय पेट्रोल सस्ता होगा। जैसे सीएनजी है, अभी सीएनजी की demand क्यों है? क्योंकि सीएनजी पेट्रोल की तुलना में थोड़ा सस्ता पड़ जाता है और इसी वजह से सीएनजी की मांग लोगों के द्वारा ज्यादा की जा रही है। ठीक है, तो जिस वस्तु और सीएनजी से चलने वाली गाड़ियों की मांग भी ज्यादा की जा रही है, इसीलिए हो रहा है क्योंकि वो सस्ता है अगर हम कंपेयर करें अन्य वस्तुओं से तो। तो एक दूसरे की उपयोगिता पर निर्भर करने वाली वस्तुओं को पूरक वस्तु कहते हैं। अब देखिए, कार तो सस्ती नहीं हुई, लेकिन सीएनजी से चलने वाले कारों की मांग इसलिए बढ़ रही है क्योंकि सीएनजी सस्ती है। तो नियम नहीं लागू हो पा रहा, यानी कि निर्धारित करने के लिए ये भी डिपेंड करता है कि नियम था कि भैया कार वाले ने रेट गिरा दिया तो कार की मांग बढ़ा दो, लेकिन कार की मांग इसलिए नहीं बढ़ाई जा रही कि कार वाले ने रेट घटाए, बल्कि इसलिए बढ़ाई जा रही है क्योंकि सीएनजी सस्ती हो रही है। तो ये होती है संबंधित वस्तुएँ, पूरक वस्तुएँ, प्रतिस्थापन वस्तुएँ। देखिए, मांग फलन के जो ये सारे पॉइंट है सारे इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एज इट इज आ जाता है। तो ये वाला क्वेश्चन आ सकता है कि संबंधित वस्तु की कीमत में परिवर्तन से क्या प्रभाव पड़ता है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक बार देख लीजिएगा, और इसमें एक क्वेश्चन ऐसा भी दे रखा होता है कि एक्स वस्तु की कीमत में वृद्धि होने से वाई वस्तु पर क्या प्रभाव पड़ेगा, या वाई वस्तु, देखिए एक्स वस्तु की कीमत ऐसे दे रखा होगा क्वेश्चन कि एक्स वस्तु की कीमत में वृद्धि होने से वाई की मांग बढ़ जाती है, तो दोनों बताइए कि कौन सी वस्तु है। तो देखिए एक्स वस्तु की कीमत, मान लीजिए कि एक्स वस्तु यहाँ पे रख के देखना पड़ेगा और ये बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है। मान लीजिए कि एक्स वस्तु है चाय और वाई वस्तु है कॉफी, तो नियम लगा के देखिए कि क्या चाय की कीमत में वृद्धि होने से कॉफी की मांग बढ़ेगी? बिल्कुल सही बात है। तो ये दोनों एक दूसरे की प्रतिस्थापन वस्तु होगी। तो हम यहाँ पे बता सकते हैं कि ये दोनों प्रतिस्थापन वस्तु है। एज इट इज क्वेश्चन पूछा गया है पेपर में, सेम टू सेम क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो अगर इस तरीके से क्वेश्चन आएगा तो आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा। 2016 में आया था ये क्वेश्चन। और तो दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, इसी का दूसरा तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट है उपभोक्ता की आय। देखिए बहुत ही आसान पॉइंट है। उपभोक्ता की आय में वृद्धि से क्या होता है या आय प्रभाव, इसे आय प्रभाव नाम से भी जानते हैं। तो अगर आय प्रभाव देखें किसी वस्तु की मांग पर, तो देखिए अगर सामान्य वस्तुओं पर आय प्रभाव देखते हैं, अगर आपकी इनकम बढ़ जाती है तो आपको वस्तुओं की कीमत लगती है कम। जब वस्तुओं की कीमतें कम लगेंगी तो आप मांग क्या करोगे, ज्यादा करोगे। बिल्कुल बेसिक सा है। आपकी आय बढ़ गई, इनकम बढ़ गई, तो इनकम बढ़ने की वजह से आपने क्या करा, इनकम बढ़ने की वजह से आपने आपको वस्तुओं की कीमतें कम लगने लगी और आपने उन वस्तुओं की मांग बढ़ा दी। इसी के अपोजिट अगर आपकी आय कम हो जाती है तो आपको वस्तु की कीमत महँगी लगेगी तो आप मांग कम कर देंगे। तो ये बेसिक सा पॉइंट है कि उपभोक्ता की आय की वजह से भी किसी वस्तु की मांग जो है वो प्रभावित होती है। देखिए अगला पॉइंट है कि पसंद और रुचि। ये देखिए बिल्कुल इजी सा पॉइंट है कि पसंद और रुचि भी किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करती है। अगर कोई वस्तु आपकी पसंद बन चुकी है, कोई वस्तु आपको बहुत अच्छी लगने लगी है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता आप उसके रेट कितने चुका रहे हैं, क्योंकि आप दो वस्तुओं में से एक वस्तु जो कि महँगी है उसे खरीदने के लिए आप तैयार हैं। बिल्कुल फॉर एग्जाम्पल हम बाहर जब सामान खरीदने के लिए जाते हैं तो जो कपड़े हमें पसंद आ गए हैं, चाहे वो महँगे हों, तो हम उस वस्तु को खरीदते ही खरीदते हैं। बेल बॉटम पैंट होती है जो अमिताभ बच्चन पहनता था पुराने जमाने में, अगर वो पैंट हमें सस्ती मिल रही हो कि चलिए स्कूल चले जाते हैं, कॉलेज चले जाते हैं उसे पहन के, तो हम कभी नहीं पहनने वाले, जबकि वो सस्ती मिल रही है क्योंकि उसका फैशन चला गया है। तो पसंद और रुचि या फैशन में परिवर्तन, ये पॉइंट है कि हाँ हम उस वस्तु का प्रयोग अब नहीं करने वाले, सस्ती होने पर भी, जबकि नियम कह रहा है जो वस्तु सस्ती उसकी मांग बढ़ाई है, लेकिन हम नहीं बढ़ा रहे। तो पसंद और रुचि किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करती है। अगला पॉइंट है देखिए भविष्य की संभावनाएं। भविष्य की संभावना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, समझने में थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है जो पहली बार बच्चे पढ़ रहे होते हैं। तो देखिए भविष्य की संभावनाएं, अगर आपको लग रहा है कि भविष्य में वस्तु की कीमत में कमी आ सकती है, मान लीजिए कि वस्तु की कीमत कम हो सकती है या आपको लग रहा है, तो आप क्या करेंगे? अगर आपको लग रहा है कि भविष्य में वस्तु की कीमत में कम होने की संभावना है तो आप अभी उस वस्तु की मांग को कम कर देंगे, जबकि अभी रेट नहीं बढ़े हैं, लेकिन आप अभी भी उस वस्तु की मांग को क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। मांग के नियम का बिल्कुल भी पालन नहीं कर रहे।
तो ये निर्धारक तत्व हो गया भविष्य की संभावनाएं। भविष्य में अगर आपको जैसे दिवाली फेस्टिवल आ रहा है मान लीजिए, और दिवाली फेस्टिवल के टाइम आपको पता है कि दिवाली फेस्टिवल के टाइम क्या होने वाला है कि चीनी के रेट जो है वो महंगे हो जाएंगे, क्योंकि चीनी से जितनी भी मिठाइयाँ बनेंगी तो चीनी के रेट महंगे होने वाले हैं। तो दुकानदारों को क्या करना चाहिए ऐसे समय पर, चीनी की मांग जो है दिवाली से थोड़े दिन पहले कर लेनी चाहिए। एक और एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर आपको पता लगता है कि दो दिन बाद पेट्रोल के रेट बढ़ने वाले हैं, तीन लीटर, तीन रुपये लीटर या चार रुपये लीटर बढ़ने वाला है, आपको ये खबर आती है, तो आप अभी क्या करेंगे, अभी उस वस्तु की मांग बढ़ा देंगे, जबकि अभी रेट घटाए नहीं गए हैं, लेकिन तुलना की जाए अगर भविष्य से तो भविष्य में कीमत बढ़ने की संभावना, तो अभी आप रेट को, अभी रेट कम होने की वजह से आप उसे मांग को बढ़ा देंगे। तो ये होते हैं व्यक्तिगत मांग फलन। देखिए आसानी से याद करें, लाइन से याद करें तो ये ठीक रहेगा। एक चीज और मैं बता दूं कि अगर आप लाइन से याद करते हैं ना तो ये एज इट इज आपके दिमाग पे छप जाएगा, और जब आप पेपर में याद करने की कोशिश करेंगे तो ये ही इमेज, ये जो यहाँ पे लिखे हुए पॉइंट्स हैं, ये इमेज आपके दिमाग में आएगी। तो इसे लाइन से याद करें, वस्तु की कीमत, संबंधित वस्तु, उपभोक्ता के पसंद और रुचि, भविष्य की संभावना है। अब बात कर लेते हैं इसी का सेकंड पॉइंट, जिसमें लिखा होता है बाजार मांग फलन। देखिए बाजार मांग फलन के अंतर्गत ये तो सारे पॉइंट आते हैं, इसीलिए मैंने पांच के बाद यहाँ छह और सात लिखा है कि व्यक्तिगत मांग फलन तो सारे के सारे पॉइंट्स इसके अंतर्गत आएंगे ही आएंगे, दो नए और जुड़ेंगे जो कि बाजार को प्रभावित कर रहे होते हैं। तो अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि बाजार मांग फलन की व्याख्या कीजिए तो आपको सारे पॉइंट्स बताने पड़ेंगे। फिर से मैं बता दूं, 2016 सेम क्वेश्चन पूछा गया कि बाजार मांग फलन को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए, तो आपको सारे के सारे पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे। प्रॉब्लम क्या हो गई थी 2016 में कि ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ चार नंबर में दे दिया गया था, जबकि चार नंबर का क्वेश्चन ये बनता है कि इनमें से किसी एक पॉइंट को पूछ लिया जाए, जैसा कि पहले भी पूछा गया कि भविष्य की संभावनाओं की व्याख्या कीजिए, मांग को प्रभावित करने के लिए भविष्य की संभावना कारक किस प्रकार से सहायक है या किस प्रकार से मांग को प्रभावित करता है, ऐसे बोल देता है। लेकिन इसने क्या करा कि 2016 में ये क्वेश्चन दे दिया, बाजार मांग फलन को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए, और cbse सॉल्यूशन अगर देखते उस टाइम का तो उसने सारे पॉइंट्स लिख करके बताने पड़े। तो ये प्रॉब्लम आ गई थी, चार नंबर में क्वेश्चन दे दिया था बाजार मांग फलन। देखिए बाजार मांग फलन के अंतर्गत क्या होता है, पहला पॉइंट है जनसंख्या। बेसिक सा क्वेश्चन है, जनसंख्या बढ़ रही है तो मांग बढ़ जाएगी, जनसंख्या घट रही है तो मांग घट जाएगी। तो ये ज्यादा कुछ समझने की जरूरत नहीं है। आय का वितरण देख लेते हैं अच्छे से। आय का वितरण, देखिए आय के वितरण की वजह से भी मांग प्रभावित हो सकती है। कैसे? अगर आय का वितरण सामान्य है, मान लीजिए कि अमीर वर्ग बहुत ज्यादा अमीर नहीं होता जा रहा है या गरीब वर्ग और गरीब नहीं होता जा रहा है, आय का वितरण सामान्य है, तो ऐसी स्थिति में जो मांग होगी वो सामान्य वस्तुओं की बढ़ेगी, ना कि विलासिता वस्तुओं की जो समाज में दिखावे का काम कर रही हैं। तो आय का वितरण समान प्रकार से होने पर मांग बढ़ेगी सामान्य वस्तुओं की, और आय का वितरण असमान होने पर मांग बढ़ेगी विलासिता वस्तुओं की। तो ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है आय के वितरण का। तो आय का वितरण समान होना बहुत ज्यादा आवश्यक होता है।
तो देखिए ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, मांग फलन से क्या अभिप्राय है। देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं पहले भी दो तीन बार बोल चुका हूँ, तो इसलिए इस क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से करिएगा। और क्योंकि पिछले काफ़ी समय से जैसे मैं कमेंट्स में पढ़ रहा हूँ या मेरे को मैसेजेस आ रहे हैं फेसबुक पर या ट्यूशन सेंटर में बताया जा रहा है कि वीडियोस ज़्यादा बड़ी मत बनाइए, जैसे थर्टी मिनट्स की वीडियोस को काफ़ी लेंथी माना जा रहा है। तो दोस्तों देखिए कुछ वीडियोस ऐसी हैं जो बहुत मतलब ज़रूरी हो जाती हैं, तो उनका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर कराने के लिए हमने सब कुछ बताया। ऐसा नहीं है कि हम अपने यूट्यूब चैनल पे सिर्फ छोटी-छोटी चीज़ें बता करके और थोड़ा-थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर करा करके बच्चों को कंफ्यूज करने की कोशिश करें, इसीलिए वीडियोस थोड़ी लेंथी हो रही हैं। लेकिन जैसा कि हमें बार-बार ये बोला गया तो मैंने सोचा कि ठीक है अब हम पार्ट वन पार्ट टू करके वीडियोस बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये जो वीडियो है जिसका हमने मांग का सिद्धांत नाम रखा है, इसमें कुछ क्वेश्चन हमने जैसे यहाँ लिखे हुए हैं कि नौ क्वेश्चन पूरे बन रहे हैं। तो मांग फलन तक के क्वेश्चन हमने आज कर लिए हैं और अगली वीडियो यानी कि इसका पार्ट टू हम जल्दी ही लेकर के आएंगे। तब तक आप इस वीडियो को अच्छे से देखें और पुरानी जो वीडियोस हैं उस पर पूरा फोकस रखें। और पोलिटिकल साइंस की वीडियोस भी बहुत ही जल्दी अपलोड होने वाली हैं, मतलब आप लगा लीजिए कि अगले संडे से पहले पहले बहुत सारी पोलिटिकल साइंस की वीडियोस भी अपलोड कर दी जाएंगी। तो आप टच में रहें और ध्यान रखें कि जो हम वीडियोस यहाँ अपलोड करते जा रहे हैं उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा बार देखें, रिपीट करें। मैं गारंटी ले रहा हूँ कि अगर आप अभी और कुछ नहीं भी पढ़ रहे हैं, मान लीजिए आप बुक नहीं पढ़ रहे हैं, आप सैम्पल पेपर नहीं पढ़ रहे हैं, तो इतना अच्छा और इतना ज़्यादा कंटेंट मैं अवेलेबल करा रहा हूँ कि इन क्वेश्चंस के बाहर से क्वेश्चन आने के चांसेस ना के बराबर हो जाएंगे। तो आप पूरा फोकस रखिए, अच्छे से पढ़िए और तैयारी कीजिए और बिना टेंशन के पढ़ाई, ये सोच के चलिए कि जितना आपने पढ़ा है वो कंप्लीट है, इसके एक्स्ट्रा कुछ नहीं आने वाला। तो अगर इस तरीके से तैयारी करके चलेंगे तो कॉन्फिडेंट रहेंगे और बिना टेंशन के पेपर देंगे। और सबसे पहली चीज़ ही यही है कि आप कॉन्फिडेंस के साथ पेपर दीजिए, अपने पे भरोसा रखिए। तो मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, जो कि मांग का सिद्धांत का पार्ट टू होगा और इसमें ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे कि मांग चैप्टर में और कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन-कौन से क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाले हैं। और दोस्तों जिस तरीके से आपने हमारी पिछली वीडियो को सराहा है, मैं चाहता हूं कि आप फिर से वो अपना साथ हमारे साथ निभाते रहें और इस वीडियो को देखें, शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर आने वाले टाइम पर बोर्ड एग्जाम से पहले सारा कंटेंट अवेलेबल होगा। फर्स्ट बुक जल्दी से जल्दी खत्म करने के बाद हम सेकंड बुक पे आ जाएंगे। जैसे नेशनल इनकम के लिए भी हमारे पीछे, अ, काफ़ी बच्चों ने बोला कि नेशनल इनकम के भी आप कंटेंट अवेलेबल कराइए, तो नेशनल इनकम भी बहुत जल्द आने वाला है, क्योंकि 11th class का इकोनॉमिक्स का पेपर पहले होने वाला है, तो इसलिए micro economics को जल्दी से जल्दी कवर कराया जा रहा है। उसके बाद बैक टू बैक सिर्फ नेशनल इनकम के क्वेश्चन और सेकंड बुक को micro economics को कराया जाएगा। तो बिना टेंशन के आप तैयारी करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जल्दी से जल्दी जो भी हम वीडियोस अपलोड कर रहे हैं उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं कुछ थोड़ी समय बाद अपने पार्ट टू को लेकर के मांग का सिद्धांत का। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।